पकड़ते ही अपनी तरफ खींचा, उसने फायर कर दिया। पहली गोली यहाँ लगी और तीन गोली मेरी ये सीने में लगी। ये देखो, ये पूरा फटा हुआ है, ये देखो, ये एक दो तीन गोली ये लगी और दो गोली ये के सैंतालीस में लगी। ये लगने के बाद में मैंने सोचा दिगेंद्र आज तो एक भी दुश्मन नहीं मरा और अपन तो मर गए, आज तो मर गए। ऐसे ही मैंने हैंड टू हैंड ग्रेनेड निकाला और उसका लीवर पाड़ा और एक और दो और लाडू की तरह अंदर रखा दिया। वो बैंकर के अंदर जैसे ही रखसाया और मैं वहीं लेटा और वो ब्राह्म दे फटिया, पड़ते आवाज आए अंदर से, या अल्लाहू अकबर, काफर का अटैक। मुझको मरिया तो है दुश्मन, चाहे एक भी मरो। अब बस वहीं से हौसला बढ़ गया मेरा।
इतिहास की यदि सबसे अभूतपूर्व घटनाओं में से किसी एक का नाम लिया जाए तो वो था कारगिल युद्ध 1999। भारत के साथ एक विश्वासघात हुआ और उसका करारा जवाब दिया भारत के सैनिकों ने। जी हां, उसी कारगिल युद्ध की पहली जीत के नायक थे digendra kumar, जब उन्होंने तोलोलिंग की चोटी पर ऐसे शौर्य और पराक्रम का प्रदर्शन किया कि उन्हें महावीर चक्र से नवाजा गया। और वो digendra kumar sikar जिले के नीमका थाना के पास के छोटे से गांव से निकले, एक स्वाधीनता सेनानी के घर जन्म लिया और एक ऐसा इतिहास रच दिया कि आने वाली पीढ़ियां उसे याद करेंगी। sikar sandesh और clc लेकर आ रहे हैं शेखावाटी के शूरमाओं की कहानी, और उस कहानी का प्रारंभ क्यों नहीं उन्हीं digendra kumar की कहानी से किया जाए। जी हां, आज हम लेकर आ रहे हैं digendra kumar की जुबानी उन्हीं की कहानी। और आप सबसे यह अनुरोध कि इस वीडियो को आप अंत तक देखें, सुनें, आप अनुभव करेंगे कि शेखावाटी के बेटे किस प्रकार से नवीन इतिहास की संरचना कर रहे हैं, किस प्रकार से उन्होंने हम सबको गौरवान्वित किया और किस प्रकार से अपनी जान पर खेलकर इस देश का मान बचाया। आइए उनको नमन करते हैं और उनके साथ कुछ क्षण बिताते हैं।
मेरा जन्म तो तीन जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। मेरा गांव झादरा है, दयाल नांगल, तहसील नीमका थाना में है, sikar जिले का रहने वाला हूँ मैं। और मेरे पिताजी फ्रीडम फाइटर थे, जो उन्नीस सौ अड़तालीस को उनके कई गोलियां लगी थी। मेरी मम्मी है जो फ्रीडम फाइटर की बेटी थी, यानी आज़ाद हिंद सैनिक की बेटी थी। और मेरा नाना आज़ाद हिंद की लड़ाई, बसरा बगदाद की लड़ाई में शहीद भी हो गए थे। तो हमारे गाय होती थी, गायों का दूध पीते थे हम। तो कहते थे मेरे पिताजी, बोले जो गाय का दूध पीते थे वो डेढ़ सौ साल जीते हैं। तो हमारे शौक था, बोले बेटे अखंड ब्रह्मचारी रहनी। महर्षि दयानंद अखंड ब्रह्मचारी था, उसने चार घोड़ों की बुग्गी को एक हाथ से रोक दिया था भागते हुए को। तो ऐसे ऐसे वीर तेजा जी की, हर फूल चाट चुलानी का की, मतलब ऐसी ऐसी कहानी मेरी माँ भी बताती थी, मेरे पिताजी भी हमारे बचपन में बताते थे। जब मैं छोटा सा था एक दिन तो मेरे मेरे को मेरी माँ ने घी नहीं गाला, गाय का अलूना घी होता है वो नहीं गाला, तो मैं रूस के बैठ गया ऐसे। तो मेरे पिताजी आए बाहर से, बोले कैसे रूस रहा है दिग्गा, दिग्गा बोलते थे मेरे को बचपन में, दिगेंद्र नाम है ना तो दिग्गा, बोले दिग्गा कैसे रूसा बैठा हुआ है? जो बोले बोले इसको घी चाहिए। तो बोले भाई तू घी खा के क्या करेगा? मैं को बड़ा हूँगा तो भैंसा की खूंटी पाड़ूंगा। बोले कैसे? मैं बच चल देशी ने, ये बचपन के मेरे पापा खुद बता दे, बोल तो ऐसे बोलता था। तो बोले बच्चल देशी ने गुठी पाड़ूंगा बचपन में। तो बोले अरे ये शेर है मेरा बेटा, इसको घी गाल। तो मेरी मम्मी मेरे को घी गाल देती थी ऐसे। सेना के अंदर मेरे पापा मेरे को भर्ती कराने ले गए थे झुंझुनू में तीन सितंबर उन्नीस सौ पिचासी को, जब मैं सोलह साल दो महीने दो दिन का ही था। तो वहाँ कर्नल करमजीत सिंह था, उसके पास मेरे पापा बोले, बोले बाबा तेरा बच्चा तो अभी छोटा है और नॉन मैट्रिक है, इसको एक साल और पढ़ाओ। बोले नहीं साहब, मैं मेरे बच्चे को भर्ती कराना चाहता हूँ। तो वहाँ मेरे पापा ने एक कविता बनाई थी एंड टू एंड ही, कि बोले मेरा मुन्ना भर्ती कर ले ओ सुन रगरूटी सरदार, अरे मेरा बच्चा भर्ती कर ले हो सुन रगरूटी सरदार, तो बुरी गति ओरी सूरों की, इज्जत है कायर कूरों की, करे परोपकार से प्यार, मेरा मुन्ना भर्ती कर ले हो सुने रगरूटी सरदार। अरे कर्नल करमजीत सिंह बोला अरे वाह रे, बोले बाबा तू तो शेर है, तेरा बेटा तो बब्बर शेर है, इसको जरूर भर्ती करूंगा बोले मैं। उसके बाद में मेरे को सेना में भर्ती किया गया और मेरे को कर्नल करमजीत सिंह बोले बोल बेटा कहाँ जाना चाहता है तू, अच्छा पहलवान भी एक बहादुर बाप का बेटा है। मुझको साहब मैं दिल्ली जाना चाहता हूँ। अरे बोले तो जाट सेंटर बरेली भेजता हूँ। नहीं साहब मैं दिल्ली जाऊँगा। बोले ओके तेरे को राजरीफ में भेज दिया था, मेरे को राजरीफ में भेज दिया गया श्रीमान। उसके बाद में हमने जो राजरीफ सेंटर दिल्ली से ट्रेनिंग पूरी करके ना हमारी बटालियन दो राजपूताना राइफल्स में हमारे को भेजा गया। तो हम तीन रगरूट थे, एक नगेंद्र, एक जितेंद्र और मैं दिगेंद्र। हम हमारी बटालियन सागर थाना से जम्मू के लिए रवाना हुई। तो हम वहाँ से तुगलकाबाद से ट्रेन में बैठ के वहाँ गए हम जम्मू में पहली बार। तो वहाँ से हमारी पलटन थोड़ा आगे थोड़ी दूसरे लोकेशन जम्मू के पास लोकेशन था उसमें गई। हम वहाँ गए तो हमने पहले लोडिंग अनलोडिंग का फौज का काम करा, बोला बाहर अन्वेषण हथियार ऐसे खूब लोग उठाए। फिर उसके बाद में वहाँ पंद्रह दिन बाद में हमारा एक आर सी एल गन होती है, One O six M M R C L gun. तो वहाँ कंपटीशन था। तो उस टाइम पे मतलब मेरी चर्चा यूनिट में भी पहुँच गई थी पहले कि एक ऐसा ऐसा रंगरूट है, और चर्चा की थी कि हमारी बटालियन का एक सूबेदार जय सिंह साहब थे जो ट्रेनिंग सेंटर में थे, और वो जैसे में सिपाही बना वो हमारी बटालियन मेरे से पहले पहुँच गए थे। तो उसने मेरे को बांट के वो खुद कंपटीशन करके ने और मेरे को लेकर गया था अपनी बटालियन, सूबेदार जय सिंह साहब, जो बाद में मेरा सीनियर जय सिंह भी रहा चार्ली कंपनी का। तो वो सूबेदार जय सिंह साहब उधर गया तो मैं उसको पता चला वो रंगरूट अपनी बल्टन में आ, आ, सिपाही बन के आ चुका है। तो वो आया तो वहाँ मतलब दो कास्ट, दो दो कंपनी एक एक कास्ट की होती है, जैसे जाट की बरो और चार्ली है, राजपूत की अल्फा और डेल्टा है, और हेडक्वार्टर और एसपी मिक्स होती है। तो वहाँ गए तो सीओ साहब के बाद हमारा पहला इंटरव्यू हुआ। तो उस टाइम पे हमारा सीओ था कर्नल एम एल नंदराजोग। तो वो बोला हाँ भाई सारे जय सूबेदार साहब इधर आ जाओ, हमारे पास दो राजपूत और एक जाट है। तो दो राजपूतों को तो एक एक मतलब अल्फा में दे देंगे, एक डेल्टा में दे देंगे, वो तो ठीक है, लेकिन जाट एक ही आया ये सिपाही, और तुम्हारी दो कंपनी है तो इसका दो टूक तो कर नहीं सकता मैं, इसको एक कंपनी में एक को बांटना है। तो वो ब्रो कंपनी का सीनियर जे था, वो बोलता है कि मुझे दिगेंद्र चाहिए, और जयसिंह साहब बोलता है, बोले मैं ले आया हूँ सेंटर से इसको, एडिशनल वैकेंसी पे मैं ले आया हूँ टूराज पे, तो मैं मेरी कंपनी में ले जाऊँगा चार्ली कंपनी में। तो वो बोलता है नहीं साहब मैं लूँगा, मेरी कम मेरे कम है जवान, इसके ज़्यादा है। मैं बोले ठीक है टॉक्स कर रहे हो। तो सबसे पहले तो मेरी लाइफ के अंदर ये हुआ कि यार दिगेंद्र तेरे लिए टॉक्स हो रहा है, मुझे बड़ा गर्व सा महसूस हुआ कि देख इसका मतलब हमारे अंदर कुछ तो है, जो ये इतने बुजुर्ग आदमी है, ये तजर्बाकार आदमी है, वो बोलता है मैं लूँगा। और वो जैसे ही चार्ली कंपनी का टॉक्स बटिया तो वो हमारे सीनियर जैसे हो तो बोला देखा हमने जंग जीत ली है, बोले हमने लड़का चार्ली कंपनी में ले लिया इसको। मैं कहा यार ये तो बहुत कंपनी चार्ली कंपनी का वो ब्रो कंपनी में क्या फ़र्क है, वो तो सभी कंपनी एक एक जैसी होती है, लेकिन उनका शौक था, जनून था कि मैं तगड़े जवान को मेरी प्लाटून में मेरी कंपनी में लूँ, और उन्होंने मेरे को जय जय सिंह साहब ने चार्ली कंपनी में ले लिया। उसके बाद में बटालियन में सिलेक्शन होगा मेरा, हमारी गन का भी हो। अब बटालियन से ब्रिगेड का कंपटीशन हो तो जम्मू के पास में कमला रेंज था, उसके ऊपर वो टैंक फायर टैंक टारगेट होता बड़ा, मतलब जिसकी दूरी मतलब मतलब दो तीन किलोमीटर से ज़्यादा होती है, पाँच किलोमीटर छः किलोमीटर, उसमें टैंक टारगेट पर गोला हिट करना पड़ता था। तो वहाँ पूरा ब्रिगेड नहीं ड्यू का कंपटीशन था, उसमें छब्बीस बटालियन आई हुई थी। तो छब्बीस बटालियन जैसे आई तो वहाँ पर लोग बहुत पसीना पसीना, मैं देखा यार ये तो बहुत हार्ड है फौज का काम, बहुत हार्ड, गनों को लेकर भागते हैं वो। तो छब्बीस बटालियन का तो सभी ने मतलब सबके मतलब सब बटालियन के दस दस फायर फायर करते, एक एक गोला करते, जो गोला इतना बड़ा गोला होता है, इतना बड़ा गोला, उसको one O six R C L gun, जैसे आपने बॉर्डर पे वो मथुरा दास नहीं लाया था वो आर सी एल गन, वो वाली गन को आर सी एल गन बोलते हैं। तो उसी गन के अंदर मतलब वो गन उसके ऊपर वो, वो टैंक को मारने के लिए होती है वो गन, तो सबने टैंक टारगेट बना रखा, तो उस रेंज के ऊपर किसी का भी गोला हिट नहीं हुआ। 26 बटालियन में किसी का भी गोला हिट नहीं हुआ वहां पर। क्या वो रेंज सही नहीं लगा या कोई गनों में मिस्टेक थी, किसी का भी। तो कोई बटालियन मतलब वो बोला कोई तो फर्स्ट ही नहीं है, कोई फर्स्ट सेकंड कैसे करे, किसी का नजदीक ही नहीं लगा। अब लास्ट आदमी में, उस ड्यू का लास्ट आदमी में और लास्ट फायरर में, तो उसके बाद में बोले साहब ये अपना नया रिक्रूट है digendra kumar सीओ साहब बोला, बोले बोले ठीक है तो अभी ये कंपटीशन तो दोबारा होगा क्योंकि किसी का हिट नहीं हुआ, ऐसे कैसे हो सकता है भाई, किसी का गोला हिट नहीं हुआ, अगर अपना ही लड़के का कोई हिट थोड़ी हो जाएगा, अगर होगा तो हम फर्स्ट है। पर मैं सीओ साहब को बोला, मैं उधर मैं को सर हिट कर दूंगा। हाँ बोले बेटे तेरे से बड़े तेरे गुरु का नहीं हुआ, तेरा कहाँ से हिट होगा। मैं को साहब मैं हिट कर दूंगा, मैंने ऐसे कह दिया। और कुदरती क्योंकि मैं सबका फायर देख रहा था, तो सबके जो ट्रेसर राउंड होता है ना, जो सपोर्टिंग राइफल होती है ऊपर, उसका सबका ट्रेसर राउंड नीचे करके आ, वो मतलब वो बीच में हिट करते थे और फिर गोला फायर करते तो सभी के गोले ऊपर लगते थे। तो मेरे दिमाग में बैठी मुझको यार गोला में वजन होता है और वो सब जितनी दूर जाएगा तो थोड़ा थोड़ा नीचे तो आता ही होगा। हमने शीश तो उस जगह पर ली, गोला में तो वजन तो होता है, हवा का दबाव भी होता है, वो थोड़ा बहुत नीचे होगा। तो अपन ने क्यों ना मतलब इसके टारगेट के ऊपर वाले किनारे पर शीश ले, और मैंने ऊपर वाले किनारे पर शीश ली और ली, और लेने के बाद में मतलब जैसे यहाँ शीश ली मैंने और गोला यहाँ हिट हुआ वो टैंक टारगेट में, और वो होते ही वो बरल गई 20 फीट ऊपर हवा में, और हिट हिट पूरा ड्यू कमांडर जनरल साहब रो बोला टू राज रे फास्ट बाय टू राज रे फास्ट बोले मेरे सीओ साहब मेरे को कहा उठा लिया, शाबाश शाबाश। मेरी जिंदगी का और सबसे अच्छा मुझे लगा कि आपने यार देखो अपने अच्छा काम किया है और मैं बहुत अच्छा गोला हिट होगा मेरा। और वो बटालियन में मेरी पूरी बटालियन में और एक रगरूट आया दिगेंद्र दिगेंद्र, और यार नया लड़का ने बोले टू राज रेप को फर्स्ट करवा दिया अकेले को, और गोला हिट होगा, भी फेमस हो गया था। मतलब लोग बोलते थे यार ये बंदा बहुत लक्की है। और उसके बाद में कारगिल युद्ध शुरू हो गया। कारगिल शुरू, हमारी यूनिट कुपवाड़ा में थी, तो हम रोज़ की सुनते थे अगर भाई 15 मई से कारगिल में युद्ध छिड़ चुका है, भयंकर युद्ध होगा और वहाँ कई बटालियन के बहुत से सैनिक शहीद हो चुके हैं, और वो डेली खबर सुनते थे। अभी हमारी बटालियन को मतलब 30 मई 1999 को हमारी बटालियन को आदेश मिला कि आपको कुपवा वो कारगिल युद्ध में जाना है। हमारे को 36 घंटे हम टाइम दिया, हम 24 घंटे में पहुंच गए वहाँ। और वहाँ पहुँचे 1 तारीख को हमारा दरबार लिया chief of the army staff general Ved Prakash Malik साहब ने। और दरबार लेने के बाद में वहाँ बताया कि भाई टू राजरीप इंडियन आर्मी की पहली विक्टोरिया क्रॉस विजेता यूनिट है। और मैं आशा नहीं, पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं कि ये बटालियन हर युद्ध के अंदर, हर युद्ध के अंदर पहली जीत दिलाई है भारत माँ को। मैं ये चाहता हूं कि अपनी परंपरा को बरकरार रखा जाए। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि टू राजरीप के बहादुर और बहादुर अफसर जैसे जवानों, मुझे टू राजरीप के हाथ से ही तिरंगा झंडा फहरना चाहिए। और टू राजरीप में ऐसा बहादुर कौन है जो वॉलंटियर होके कहे कि मैं फहराऊंगा सर पहले। तो उस जगह पे मतलब कोई वॉलंटियर नहीं हुआ, लेकिन मैं खड़ा हुआ हूँ। खड़े हो गए, मेरे को सर हमारी बटालियन पूरी ही वॉलंटियर है और मैं मतलब ये कहना चाहता हूँ मेरी बटालियन पूरी वॉलंटियर है और मैं तिरंगा झंडा फहराने के लिए सबसे आगे हूँ ना। बोले शाबाश बेटे, क्या नाम है तेरा? मैं को sir best command of the Indian army, Naik digendra kumar, सेना medal, double chief commission card, best command of the Indian army. हाँ बोले बेटा तू बेस्ट कमांडो भी है, 99 का बेस्ट कमांडो है तू, भारतीय सेना का बेस्ट कमांडो का ख्याति मिली थी मुझे जनवरी में, जब वो छुट्टी, जब भी छुट्टी गया था वो लेकर के। तो उसके बाद में हमारी बटालियन वहाँ को पूछ गई, हमारे को तोलोलिंग का टास्क मिला पहले। बोले आपको तोलोलिंग पे टू राजरीप को कब्जा करना। तोलोलिंग वो पहाड़ी थी जिस पे हिंदुस्तान आर्मी ने 3 हमले किए थे और एक बटालियन के 18 आदमी सैनिक शहीद हो गए, एक के 22, एक के 28 आदमी सैनिक शहीद हो गए। वहाँ कोई कामयाबी नहीं मिली क्योंकि वहाँ पाकिस्तान की 5 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री बटालियन के, बटालियन की एक कंपनी डिप्लॉयड थी वहाँ पर, और उस कंपनी का कंपनी कमांडर था मेजर अनवर खान, जो 5 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री। तो उस जगह पे हमारे सैनिकों को मतलब ऊपर चढ़ते ही शहीद करते थे वो। उसके बाद हमारी बटालियन को टास्क मिला तो हमारा सीओ साहब थे कर्नल रविंद्रनाथ, तो बोलता दिगेंद्र, और मेरा कंपनी कमांडर था मेजर विवेक गुप्ता। तो हम तीनों और सुबेदार बाहुला चार और शेखम यशवीर, हम 5 आदमी रेकी करने के लिए गए ऊपर जहाँ लड़ाई लड़ रही थी पहले जो बटालियन। उससे पूछा मुझको कैसे, बोले सर ये ऐसे है ऐसे, उन्होंने बताया। मैं पीछे गया, पीछे जाकर के फिर रेकी करी, रेकी करके ने अपने जनरल साहब को बताई, अपने सीओ साहब को बताई। सीओ साहब ने जनरल साहब बोले बेटे को मेरे पास भेज दे सीधे, वो उसकी प्लान अपने मुँह से सुना। मैंने बताया मुझे सर तोलोलिंग टॉप इस प्रकार से और इसको इस प्रकार से हमें पीछे से रस्सा बांध के चढ़ सकते हैं। वो बोले शाबाश बेटे चढ़ तो सकता है, लेकिन अगर तू गिर गया तो? मुझको साहब मैं चढ़ गया तो? बोले चढ़ गया तो हिंदुस्तान की फर्स्ट कामयाबी kargil war की तेरे नाम से होगी मेरे बच्चे, ये मेरा वादा है जनरल मलिक का। अगर तू इस रस्से को बांध भी देता है तो भी बाकी सैनिक चढ़ जाएंगे।
तू रस्सा बांधने की कोशिश कर, तुझे जो सपोर्ट चाहिए वो मिलेगी। मुझको सर मुझे आपका आशीर्वाद चाहिए। और जो बाहर देश के वो जो खिलाड़ी डोज डाज लगाते हैं ना, खिलाड़ी दौड़ते वो इंजेक्शन लगाते थकते नहीं, वो चाहिए, एक रस्सा चाहिए। बोले सब कुछ मिलेगा बेटा तुझे। और वो सब चीज़ मेरे को मुहैया करवाई मेरी बटालियन ने, आर्मी कमांडर ने। तो उसके बाद में अब मैं आठ दस दिन रेकी करी, चौदह घंटे में रस्सा बांध के नीचे आ गए हम। दस जून की रात को जब मैं रस्सा बांध के नीचे आया तो उस टाइम पे अपने सीओ साहब को बताया, सर ऐसे बोले तू chief of the army staff को डायरेक्ट मिला कॉल। जब वो बोले मो सर जय Hind, best command of the Indian army Digendra Kumar और कोबरा, सर आपने जो टास्क दिया वो पूरा किया श्रीमान। बोले वाह मेरे बेटे भगत सिंह, तुझे अड़तालीस घंटे पहले हिंदुस्तान की पहली कामयाबी मुबारक हो। मैं कहा नहीं सर, जब तक tololing पर झंडा नहीं फहरेगा मज़ा नहीं आएगा, जरूर tololing पर हम झंडा फहराएंगे। बोले वाह बेटे अच्छा है, तू जरूर फहराएगा, ये मेरा वादा है। आ, उसके बाद में हम बारह जून की रात को हमारी दो कंपनी, एक डेल्टा कंपनी एक चार्ली कंपनी, अटैक में शामिल शामिल कर दिया, जिसमें तकरीबन ढाई सौ कमांडो थे। और हम दस कमांडो पीछे से गए और वो गए तो छह सौ मीटर पे गए तो हमारे चार आदमियों की टांग उठ गई, दो चारों, और जो चारों राजस्थान के ही थे। एक तो मेरे पास का था जिलों का, जिलों का लड़का था राजेंद्र सिंह, एक श्री माधोपुर का है फूलचंद, एक सापरा बड़नगर का है राम साहिब बाजा, और एक दुर्ग सिंह जो अजमेर का। चारों शिव साहब की पार्टी में थे, उनका चारों की टांग उठी। उसके बाद मेरे को बोलता कोबरा यहाँ तो बुरी तरह माइन फील्ड बिछा हुआ है। मेरे को वो तो मुझे पहले ही पता था श्रीमान, लेकिन मुझको जहाँ खड़ी चट्टान है उस साइड में माइन फील्ड नहीं होंगे, वहाँ से चार्ली कंपनी को लिया और डेल्टा को बर्बाद बैंकर की तरफ से लिया। बोले ओके दिगेंद्र तेरी राय सिर माथे पर बोलो। और मुझको हम चढ़ चुके हैं सब ऊपर, हम ऊपर गए तो मैं बोले भाई सेक्शन कमांडर तो कोबरा तू ही है। बाबूलाल बाखर मेरे बोलता, मैं हाँ सर। सुमेर साहब बोलता, बोले दिगेंद्र बोल क्या इरादा है? मैं को साहब पहले बैंकर को मैं बर्बाद कर दूंगा। तो बोले तू पहले को करेगा तो सुबेदार बाबूलाल बोले दूसरे को मैं, सी एच एम यशवीर बोला तीसरे को मैं, सुमेर सिंह राठौड़ बोलता चौथा को मैं, फिर सुल्तान सिंह नरवारिया बोलता छठा को मैं, फिर वो जो ऐसे ऐसे हमारे साथी लहसनायक बच्चन, चमन, सुरेंद्र, राइफलमैन जसवीर, तो ये हम सब के सब मतलब मोगो जितने बंकर हो मैं एक एक ग्रेनेड तो आप ठोकाएंगा। उसके बाद में देखा, बोले ओके, बोले जितने कंपनी आओगी जितने सामान बर्बाद कराएंगे आप तो अपने तो निश्चित मरना है, लेकिन कंपनी तो बच जाएगी ना अपनी।
अपनी कंपनी बच जाएगी, अपने जवान बच जाएंगे, और नहीं तो वो ज़्यादा कैजुअलिटी देंगे और हम कम देंगे। तो हमारा यही इरादा, सब के सब मेरे से खतरनाक कमांडो थे वो। तो हम जैसे गए, मुझको दोस्त तो पहले बंकर को तो मैं कर ही रहा हूँ, अब हम ऊपर से रेंगते रेंगते गए तो मेरे पास में अट्ठारह हैंड ग्रेनेड और ढाई सौ एक के सैंतालीस की गोली, एक पिस्टल, एक कमांडो डैगर, इतना बड़ा चक्कू जो साइनाइड में डुबा होता है, जो आदमी को टच करते ही ऊपर पहुंच जाता है। अब जैसे ही हम ऊपर गए तो मैं सांप की तरह रेंगता हुआ गया तो दुश्मन का बंकर था, उसके चारों तरफ तो बर्फ पड़ी हुई थी और बीच में काला काला दिखा। मैं सोचा ये पत्थर है, तो मैंने जैसे ही हाथ मारा तो बैरल हाथ में आ गई दुश्मन की इस प्रकार से। तो उस बैरल को मैंने जैसे ही पकड़ा, पकड़ते ही अपनी तरफ खींचा, उसने फायर कर दिया। पहली गोली यहाँ लगी और तीन गोली मेरी ये सीने में लगी। ये देखो ये पूरा फटा हुआ है, ये देखो ये एक दो तीन गोली ये लगी और दो गोली एक सैंतालीस में लगी। ये लगने के बाद में मैंने सोचा दिगेंद्र आज तो एक भी दुश्मन नहीं मरा और अपन तो मर गए, आज तो मर गए ऐसे ही। मैंने हैंड टू हैंड ग्रेनेड निकाला और उसका लीवर पाड़ा और एक और दो और लाडू की तरह अंदर रखा दिया। वो बैंकर के अंदर जैसे ही रखसाया और मैं वहीं लेटा और वो ब्राह्म दे फटिया, फटते आवाज आए अंदर से, या अल्लाहू अकबर, काफर का अटैक। मुझको मरिया तो है दुश्मन, चाहे एक भी मरो। अब बस वहीं से हौसला बढ़ गया मेरा। और उसके बाद मैं फटाफट फर्स्ट एड किया और जो मेरे साथी थे भंवरलाल एंड पार्टी, वो बैंकरों के नज़दीक पहुंचते पहुंचते उनका मेजर अनवर खान बोला, या अली दुश्मन का चौथा हमला भी फैल करेंगे, और डड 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 स्प्रे शुरू हो गई। अब उन्होंने फायर शुरू किया अपना सुबेदार, वो तो बोले या अली, अपने वाले बोले बोल बजरंग बली, और डड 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 अब मैं सब फायरिंग शुरू हो गई। और शुरू होते ही मेरे साथियों ने उनके तीस आदमियों के छोटे छोटे टुकड़े कर दिए। लेकिन दुख इस बात का आज भी और जब तक सांस है जब तक रहेगा कि मेरा एक भी साथी नहीं बचा। किसी के दस गोली, किसी के पंद्रह गोली, किसी के आठ गोली, कोई घंटे में, कोई आध घंटे में, कोई बीस मिनट में, कोई सुबह चार बजे तक मेरा साथ दिया। और सुबह चार मैंने ठंडे दिमाग से दुश्मन की बल फायर करी है, उनके बैंकरू के नज़दीक जाऊं, उनके आगे खाड़ी होती है जो खुदी होती है, दो तीन फुट गहरी होती है, उस खाड़ी के अंदर घुस के ना उसको क्रोट रेंज बोलते हैं फौजी भाषा में। तो क्रोट रेंज में घुसा, उनकी गन का ऊपर गया और नीचे ग्रेनेड मारा, धड़ाक धड़ाक बंकर हवा में। सुबह तक दुश्मन के ग्यारह बंकर उड़ा दिए। मैंने उनमें एक आवाज आई, या अल्लाह अकबर, फिर उसको कोई बोलना ही कोई ना, मैं मर जाए क्यों, ग्रेनेड नौ मीटर में कुछ नहीं छोड़ता। और ऐसे करते उनका मेजर अनवर खान मुझे गाली काटा, आ हिंदुस्तानी कुत्ते बाहर निकाल, मेरे को मैं के कुत्ता हूँ बाहर निकलूंगा। और ऐसे करते करते मेरा एक साथी लहसना एक बच्चन सिंह, तो उसके सिर में गोली लाग रही और मेरा अन्वेषण खत्म होगा, मतलब मेरा ग्रेनेड खत्म हो चुके थे। तो लहसना एक बोला, कोबरा सार, दिगेंद्र सार, इनको कुत्तों को मत छोड़ना, आलम जी ले ले मेरी, आलम जी ले ले। और वो आखिरी टाइम में वो उसका सिर फट रहे वो आखिरी टाइम ये बोला, गुरुजी इन कुत्तों को मत छोड़ना, भगवान तेरे साथ मेरे मेरी एल एम जी ले ले। उसकी एल एम जी ले ली मैंने, और एल एम जी लेने के बाद मैंने उसका नया मैगजीन चढ़ाया और ऊपर जैसे ही चढ़ा तो मेजर अनवर खान अपने जो ढाई सौ कमांडो बिल्कुल 200-300 मीटर पे आ रहे थे ना, उनको बुरी तरह फायर से दबा रहा था उनको। अब वो, वो ऐसे काला काला दिखाई दिया, मैं उस पर फायर करा, मैं मेजर अनवर खान हिंदुस्तान का सिपाही पीठ पर गोली नहीं मारता, संभाल, बहुत देर होगी तुझे गाड़ी निकालते हुए। और मैंने उस पर गोली फायर करी, उसने अपनी पिस्टल काटी, दड़ गोली मारी जो मेरे यहाँ लगी इस जगह पे, और मेरी जो गोली फायर हुई या तो भगवान जाना उसके हाथ में लगी या पिस्टल में लगी, उसकी भी छूट गई। वहाँ मेरे भगवान ने साथ दिया। कौन कहता है भगवान नहीं, हरदम साथ रहता है। तो उसके बाद में मतलब वो पिस्टल छूट गई। अब छूटते उसने मेरे पर सीधी डाई मारी, डाई मारते ही मैंने एल एम जी की रोक निकाल रहा था, वो तो घेरी और उसका टेटुआ पकड़ा यहाँ से, पकड़ते नीचे गर्दन, आप बोले हिंदुस्तानी मुझे छोड़ दे, मैं क्यों बरात मारा छोड़ दूँ, टेटुआ दबा लिया जसा के। और फिर मेरी उसका मल युद्ध की तरह होने लगा। मैंने अपना कमांडो डाइगर काटा और उसका गच बैठाया गर्दन में, गर्दन बैठाते उसकी मुंडी काटी, मुंडी काट के मुँह बोल कुत्ता तू या हम। और जैसे मुँह ऊपर चढ़ा और ऊपर चढ़ते ऊपर गया और अमरीकी सैटेलाइट में उस टाइम फोटो आई, ये बाद में पता चला उस टाइम तो मतलब ऊपर चढ़ा भारत माता की जय बोलता हुआ, और उसका धड़ को उठाया और ऊपर पत्थर का सहारा लगाया और काट तिरंगा झंडा, और पहला तिरंगा झंडा इस हाथ से गाड़ा कारगिल युद्ध का, धड़ाक देश ने वही पहला तिरंगा झंडा गाड़ा। और भारत माता की जय बोली, मेरे साथी आगे, मेरे कर्नल साहब आगे, कर्नल रविंद्रनाथ, मेरे सीओ साहब बोला वाह मेरे दिगेंद्र, अरे वाह, जब तक धरती आसमान रहेगा दिगेंद्र सूरवीर तेरा नाम रहेगा, जा मेरे बच्चे, आज तने भारत माँ के लिए वो कर्ज उतारा है जो सदियों से किसी ने नहीं उतारा होगा। बोलो शाबाश मेरे बच्चे, तने आज हिंदुस्तान की पहली कामयाबी दिलाई है मेरे बच्चे, मुझे दुख है कि तेरे साथी नहीं है मुझे, शाबाश धन्य वो धरती जिसमें तू पैदा हुआ, शाबाश धन्यवाद उस माँ बाप को और उस धरा को मैं सल्यूट करता हूँ बेटा जिसमें तेरा जैसा बेटा पैदा हुआ। उसके बाद में मैं साहब मैं भी ऊपर जाऊँगा अपने साथियों के पास, मेरे कई गोली लग रही। तो बोले नहीं बेटे तू तेरे को हॉस्पिटल में, वहाँ मैं मेरे साथियों ने उठा लिया और नीचे आए तो मेरे दोनों भाई दूसरी बटालियन में लड़ाई लड़ रहे थे, मान सिंह और भूप सिंह, मेरे दो भाई माँ आए वहाँ कारगिल में एक साथी थे। तो वो आए, वो मेरे से मिले, बोले भाई का कितनी गोली लगी, बोले पाँच। जब वो मान सिंह बोलता पाँच हज़ार तक नाश्ता नहीं करेंगे, पा, पापा का पा, पापा का बदला लिया है बड़े भाई साहब ने, और बड़े भाई साहब का बदला लेंगे हम, चाल भूप सिंह बोलो लड़ाई लड़ते हैं बोलो। उसके बाद मेरे को हॉस्पिटल श्रीनगर ले आ गया, श्रीनगर ले आया तो वहाँ देश का प्रधानमंत्री मेरे तीन थप्पी मार के बोलता है वाह रे मेरे कर्ण बली, तने अड़तालीस मारे। हमको साहब मन तो पता ही करने कितने मारे है, मैंने क्या पता था, मेरे एक जगह एक की गर्दन काटी है आप, वो तो याद है, लेकिन ग्रेनेड से जो मरा उनके टुकड़े हो गए, उनका मेरे को मालूम नहीं था। मेरे साथी ने वो तीस मारे वो गोलियों से, वो अलग पड़े थे, वो अलग थे, उनकी पूरी कंपनी थी तो।
उसके बाद में मेरे को श्रीनगर हॉस्पिटल से पूना हॉस्पिटल भेजा गया। वहाँ मेरा इलाज चला, वहाँ जाते मैं कोमा में होगा। कोमा में जाने के बाद में सात दिन बाद में वापस कोमा से आया। वहाँ मेरा छः महीने इलाज चला। फिर पंद्रह अगस्त, चौदह अगस्त शाम को chief of the army staff Ved Prakash Malik Poona गया मेरे हॉस्पिटल में और वहाँ करके मेरे को मिठाई दे करके बोलता, वाह मेरे बेटे, तेरे को पहले नहीं मिल सका, लेकिन अब तेरे को कारगिल युद्ध का सबसे बड़ा तोहफा महावीर चक्र से देश ने नवाजा तुझे। मैं मेरे बच्चे तुझे सलूट करता हूँ कि तूने देश के लिए काम किया, बहुत बहुत मुबारक हो बेटा तेरे को। मैं साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आपने इस छोटे से सिपाही को इतना बड़ा सम्मान दिया जो कभी सपने में भी नहीं सोचा था। उसके बाद में साहब हमारा इलाज होने के बाद हम पंद्रह अगस्त को डिक्लेयर हुआ, छब्बीस जनवरी को हमारे को वहाँ छब्बीस जनवरी परेड में हमारे को मेडल लगाया गया, राष्ट्रपति के नारायण द्वारा। हमारे माँ बाप भी उस टाइम जिंदे थे, सब ने ये खुशी हमारे साथ बटोर की और सबसे बड़ा ये हुआ। और ज़िंदगी में अभी भी यही मेरे पापा तो यही कहा कि रे नेकी के कर्म कमा जा रहे दुनिया से जाने वाले, पर हित में हेत लगा जा रहे दुनिया से जाने वाले। क्या भरोसा तेरी जिंदगानी का, इंसान बुलबुला पानी का, कोई भरोसा नहीं इस जिंदगानी का। तो मेरे पूरे देशवासियों को, मेरे ज़िले के सभी को इस छोटे से सिपाही का राम राम, जय हिंद, वंदे मातरम।